हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। मेरा नाम मीनाक्षी है और आज की वीडियो में मैं आपको simple kurti की cutting sikhaungi. और ये जो वीडियो है ये मैंने बिगनर्स के लिए बनाई है और बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसमें कोशिश की है आपको समझाने की। तो ये इस तरह से कपड़ा है और सामने यहाँ पर नेक बना के पहले से दिया हुआ है, नेक भी बना हुआ है और नीचे बॉर्डर भी इसमें लगी हुई है। तो नीचे भी आपको फोल्ड करने के लिए अलग से कपड़ा लेने की ज़रूरत नहीं है और इसमें आप किस तरीके से आसानी से cutting कर सकते हो वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो like ज़रूर से आपको करना है। पहली बार वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को subscribe ज़रूर कर दें। तो ये देखिए यहाँ से नेक, जो हमारा नेक है, नेक पर बटन दिए हुए हैं, तो इसे फोल्ड करते हुए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा फोल्ड करोगे तो आपका जो नेक है वो टेढ़ा मेढ़ा जाएगा। तो आपको नेक अच्छे से ध्यान से रख करके तब ये आपको कपड़ा डबल फोल्ड ऐसे कर देना है। और यहाँ पर क्योंकि बीच में ये जो बटन है, बटन की वजह से आप इसे जैसे टू फोल्ड करोगे और फिर निशान लगाओगे तो दिक्कत होगी। अब ये जो बटन इसमें दिए हुए ये निकल सकते हैं, बाहर ऐसे ही लगाए हुए हैं। तो ये मैं धागा निकाल दूँगी और बटन निकाल दूँगी और अलग से मैं इसमें लगा दूंगी इन्हें सिलाई करने के बाद, ठीक है। तो अगर आपके जो नेक है उसमें कुछ ऐसा दिया हुआ है जो कि नहीं हट सकता तो तो फिर आपको थोड़ा सा ध्यान से इसमें निशान लगाने पड़ेंगे। पर जो निकल सकता है उसे निकालने के बाद आप इसे रखें अच्छे से। और मैंने यहाँ पे पिन लगा दी ताकि ये थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा ना हो, ठीक है, बीच की साइड में। और फिर आप इसमें निशान लगाएं तो निशान लगाने में आसानी होगी, तो ये आराम से फोल्ड हो जाएगा। बीच में बटन या कुछ भी ऐसा होता है हैवी तो फिर ये फोल्ड नहीं होता है, ठीक। तो अब यहाँ से मैं नेक या चेक करूँगी इसका कि इसका जो नेक है वो कितना है। नेक बिल्कुल तैयार है इसका, सेवन इंच है। जब मैं इसे रेडी करूँगी हाफ इंच ऊपर जाएगा सिलाई में, तो ये हमारा साढ़े छः इंच का नेक रेडी रह जाएगा, ठीक। तो नेक में हमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें यहाँ पर तीरा लेना है, शोल्डर लेना है, यहाँ पर हमें साढ़े छः इंच। अब ऊपर से हम कैसे लेंगे, तो ये हम लेंगे नीचे की साइड से। तो यहाँ से नाप कर आपको साढ़े छः इंच पर ये निशान लगा देना है। ऊपर की साइड से तो आपको दिक्कत होगी क्योंकि नेक पहले से दिया हुआ है, तो आप नीचे की साइड से निशान लगाएं और फिर ऊपर से साढ़े छः इंच पर आपको ये लगाना है। शोल्डर हमें यहाँ पर लेना है साढ़े छः इंच और जो आर्म होल है वो भी हमें यहाँ पर साढ़े छः इंच ही लेना है। दोनों हमें साढ़े छः इंच लेने हैं और ऊपर की साइड से निशान हमें लगाने में दिक्कत होगी, इसलिए मैंने नीचे से लगाया है ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए। और फिर नीचे का नाप कर ही आपको ऊपर भी निशान लगा देना है साढ़े छः इंच पर, ठीक है। ये तरीका है अगर आपका नेक यहाँ पर रेडी दिया हुआ है तो, क्योंकि ऊपर तो आप नाप कर नहीं लगा सकते, ऊपर नेक रेडी है तो आप नीचे की साइड निशान लगाएँ और फिर इससे आप ऊपर की साइड निशान लगा दें।
और जो बैक नेक है वो नॉर्मल ही लूँगी। यहाँ पर मैं सेवन इंच रेडी रखूँगी बैक का नेक। तो अगर आप कम रखना चाहते हो जैसे चार इंच तीन इंच, तो फिर आपको शोल्डर और आर्म होल यहाँ पर ज़्यादा लेने होंगे, ठीक है। बैक नेक मैं यहाँ पर सेवन इंच रेडी रखूँगी, इसलिए मैंने तीरा भी और यहाँ पर शोल्डर भी और आर्म होल भी दोनों ही मैंने साढ़े छः इंच लिए हैं। तो अब यहाँ पर मैं चेस्ट का निशान लगा दूँगी। चेस्ट हमारी है यहाँ पर 40 और 40 को हमें डिवाइड करना है 4 से, तो आएगा 10 इंच। तो 10 इंच पर हम यहाँ पर ये निशान लगा देंगे। आपकी जितनी भी चेस्ट है उसे आपको डिवाइड करना है 4 से, ठीक है। और इस साइड में मैं यहाँ पर मेज़रमेंट आपको दे दूँगी, आप वहाँ से देख लेना इस kurti का। और लेंथ इस kurti की मैंने 44 इंच रखी है और यहाँ से ढाई इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया सिलाई के लिए। दो से ढाई इंच काफ़ी रहते हैं, आप दो से ढाई इंच तक सिलाई के लिए ले सकते हो। अब यहाँ पर सेवन इंच पर मैं लगाऊंगी कमर का निशान। सेवन इंच पर ही आप लगाना, चाहे आपका जो भी साइज़ हो, ठीक है। और यहाँ से हम हिप का निशान लगाएंगे। ये हम जैसे अगर आप चाप चाक अपने लंबे रखना चाहते हो तो पौने आठ या साढ़े सात भी ले सकते हो, और कम रखना चाहते हो तो सेवन इंच तक भी आप यहाँ पे ले सकते हो। तो ये मैंने साढ़े सात यहाँ पर लिया है क्योंकि मैं kurti बना रही हूँ थोड़े लंबे चाक वाली, तो इसलिए। अब यहाँ पर हमारी जो कमर है, कमर थर्टी सेवन है, उसे हम डिवाइड करेंगे फोर से, तो नाइन पॉइंट टू के आसपास आएगा। तो यहाँ पर मैं निशान लगा दूँगी और ढाई इंच मैंने ये सिलाई के लिए ले लिया है एक्स्ट्रा। तो अब यहाँ पर हमारा हिप है, हिप फोर्टी फोर है, उसे मैं डिवाइड करूँगी फोर से, तो इलेवन इंच आएगा। तो इलेवन इंच पर मैं यहाँ पर हिप का निशान लगा दूँगी। तो आपका चाहे जो भी साइज़ हो, आपको फोर से ही डिवाइड करके ये यहाँ पर सब में निशान लगा देना है। और ढाई इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया, अब मैं इन्हें आपस में मिला दूँगी। तो ये वाला जो निशान होगा हमारा, ये तो हमारा सिलाई का है जिसमें हम सिलाई लगाएंगे, और जो दूसरा निशान है वो हमारा होगा cutting वाला, ठीक है। ये सिलाई का हो गया। अब ये दूसरे निशान भी हम इस तरह से मिला देंगे। इस निशान को हमें cutting करना है। बिल्कुल सिंपल तरीका है kurti बनाने का, इस तरह से आप बना करके देखें। और कोई भी दिक्कत आती हो मुझे कमेंट में करके आप पूछ सकते हो, या इंस्टाग्राम पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको वहाँ पर आंसर ज़रूर करूँगी। तो अब यहाँ पर देखिए चेस्ट में हम हल्का सा ऐसे यहाँ पर इस तरह से घुमाव दे करके ऐसे शेप देते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट ऐसे जैसे पहले निशान लगाया था ऐसे नहीं लगाते हैं। पहले आपको सिंपली लगाना और फिर आपको इस तरह से हल्का सा यहाँ पर शेप दे देनी है। इस तरह से दोनों साइड आपको शेप देनी है, ठीक है। चेस्ट की साइड भी आपको और हिप की साइड भी आपको इस तरह से हल्का सा घुमाव दे करके तब आपको ये यहाँ पर शेप दे देनी है। इससे बहुत अच्छी आपकी जो फिटिंग है वो आती है। तो ये हो गया। अब नीचे की साइड से हम यहाँ पर अपने पल्ले की चौड़ाई रखेंगे। अब ज़्यादातर क्या होता है, कुछ लोग बिल्कुल ही स्ट्रेट पल्ला पसंद करते हैं, कुछ थोड़ा सा चौड़ा, तो वो आपकी इच्छा है। तो यहाँ पर जितने आपके हिप हैं उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पर निशान लगाने होते हैं। अगर आप स्ट्रेट पल्ला बना रहे हो, अगर थोड़ा चौड़ा करना है तो एक या आधा इंच आप ज़्यादा कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर जो पल्ला लिया है वो बारह इंच का लिया है। अब ऊपर से लेकर हम इस पल्ले तक इस तरह से मिला देंगे। केवल एक इंच ही मैंने नीचे बढ़ाया है। अब यहाँ से फोल्ड के लिए केवल डेढ़ इंच लेंगे। ऊपर जैसे हमने ढाई इंच लिया है, ज़्यादा नहीं लेना है, डेढ़ इंच काफ़ी है, या आप दो इंच ले सकते हो। बहुत ज़्यादा फिर आप कपड़ा ज़्यादा रखोगे तो फोल्डिंग में ज़्यादा आता है, तो डेढ़ इंच काफ़ी होता है, ठीक है, फोल्ड करने के लिए। तो इस तरीके से आपको ये निशान लगा लेने हैं। हमने पूरे निशान लगा दिए हैं। अब यहाँ पर हम शेप देंगे, हाफ इंच यहाँ पर निशान लगाएंगे और इस तरह से शेप दे देंगे आर्म होल की। ये हमारे फ्रंट आर्म होल की शेप हो जाएगी यहाँ पर। और यहाँ पर हम दूसरी शेप देंगे, ये बैक आर्म होल की होगी हमारी। ये हमें देनी है एक इंच, ठीक है। ये हमने इस तरीके से दोनों शेप यहाँ पर दे दी है। और अब इसे सिंपल हम cutting करेंगे। अब ऊपर की साइड भी हल्की सी हम यहाँ पर, क्योंकि हमारे कंधे नीचे की साइड होते हैं हल्के से, तो यहाँ पर हम आधा इंच से भी हल्का सा कम यहाँ पर निशान लगा देंगे, थोड़ा सा टेढ़ा कर देंगे। तो बस अब इसे सिंपल आपको cutting कर देनी है। बिल्कुल ही सिंपल तरीके से मैंने यहाँ पर निशान लगाने आपको बताए हैं और इसका मेज़रमेंट भी मैंने साइड में दे दिया, आप देख लेना। तो आप इस तरीके से गले का ध्यान रखते हुए आपको ये cutting कर देनी है। एक बार फिर से चेक कर ले, गला टेढ़ा मेढ़ा तो नहीं है यहाँ पे। तो ये एक simple cutting है, बिल्कुल ही आसान तरीके से मैंने कोशिश की है समझाने की। और अगर आपको कहीं पर दिक्कत होती है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो या मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और अगर इस और यहाँ पर देखिए आप, ये जो हमारी cutting हो गई है यहाँ पर, अब क्या करना है, अब हम बैक वाले पार्ट की cutting करेंगे। तो ये मैंने कपड़ा इस तरीके से लिया और इसे मैं इस तरह से फोल्ड करके, डबल फोल्ड करके इस तरीके से रख दूँगी। और अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, बंद साइड को आपको बंद साइड ही रखना है, ठीक है, और खुली साइड को आपको खुली साइड ही रखना है। ये गलती नहीं करनी है, इस पर आप ध्यान से देखिए, ठीक है। तो मैंने प्रॉपर रख दिया है। अभी जो बैक साइड वाला कपड़ा है इसकी लेंथ उतनी ज़्यादा नहीं है और ये बिल्कुल बराबर ही है, क्योंकि फ्रंट में तो हमारे बॉर्डर था तो हमें नीचे फोल्ड करने के लिए अलग से लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, पर बैक में क्योंकि बॉर्डर नहीं है तो हमें ढाई से तीन इंच लेना है बैक साइड में। तो मैं अलग से कपड़ा लगाऊंगी यहाँ पर सिलाई के लिए। अगर आपके पास लंबा कपड़ा है तो आप नीचे एक्स्ट्रा ले लें तीन इंच, ठीक है, तीन इंच या ढाई इंच आप नीचे एक्स्ट्रा फोल्डिंग के लिए रख लें। और फिर आपको सिंपल तरीके से ऐसे ही कट करना है जैसे हमारी ये kurti है फ्रंट वाली। बाकी इसमें लेंथ कम है तो मैं अलग से कपड़ा लूँगी और वो नीचे की साइड लगा दूँगी और तब उसे फोल्ड कर दूँगी।
तो यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से सिंपल इसके ऊपर आपको cutting कर देनी है। और अगर इसकी stitching, मैंने केवल इसमें आपको cutting दिखाई, अगर आपको stitching की वीडियो भी देखनी है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, तो फिर मैं इसकी stitching की वीडियो भी अपलोड कर दूंगी। और इसके साथ ही मेरा नया चैनल है जो कि मैंने स्टार्ट किया, अगर आप मेरे बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हो तो आप मेरे दूसरे चैनल को ज़रूर से subscribe करें। मैं लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मीनाक्षी लाइफस्टाइल नाम से मेरा नया चैनल है, तो आप प्लीज़ जा कर के वो ज़रूर से देखना। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अब मैं नेक का निशान लगाऊंगी। अब क्योंकि फ्रंट में हमारा नेक रेडी दिया हुआ है बिल्कुल, तो आपको क्या करना है, बिल्कुल इसके बराबर हमें निशान लगा लेना है जितना हमारा फ्रंट वाला नेक है, और अभी इसे हम हटा देंगे। ठीक है, मैंने यहाँ पर हटा दिया। अब क्या करना है, ये जो हमने निशान लगाया, अब इतना ही हमें cutting नहीं करनी, इससे हल्का सा हम आगे लेंगे और हल्का सा आ, मतलब दो, क्या बताऊँ आपको, आधा इंच से भी बहुत कम, क्योंकि जब हम बैक नेक बनाएंगे तो हमारा थोड़ा सा सिलाई में भी आए, केवल सिलाई में एक पैर का जितनी सिलाई हम लगाते हैं केवल एक पैर की, उतना आपको यहाँ पर अंदर करके निशान लगाना है और फिर उतना कम करके कट करना है, क्योंकि सिलाई में भी हमारा जाएगा, तो इसलिए हल्का सा हम इससे कम ही cutting करेंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर निशान लगा दिया है। ठीक है, हल्का सा ही हमें, जैसे एक पैर की हम सिलाई लगाते हैं, केवल उतना ही एक पैर का ही हमें अंदर की साइड मार्जिन देना है। तो अब यहाँ से लेंथ हम लगा देंगे नेक की, आपको जितनी रखनी है आप उस हिसाब से रख सकते हो। तो मुझे यहाँ पर सेवन इंच के आसपास ये रेडी करना है, ज़्यादा नहीं लॉन्ग करना है ये। तो सेवन एंड हाफ पर मैं ये निशान लगा दूँगी, हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई में भी जाएगा, तो सेवन इंच के आसपास ये मेरा नेक जो है वो रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से मैं यहाँ पर लगा दूँगी और फिर आपको यहाँ पर शेप दे देनी है ऐसे। डेढ़ इंच पर मैं ये शेप दूंगी यहाँ पर इस तरह से गोलाई में, ये डेढ़ इंच है हमारा, और बस इसे मैं कट कर दूंगी। तो ये बैक नेक भी हमारा यहाँ पर cutting हो जाएगी। तो केवल हमें बैक नेक ही बनाना होगा, फ्रंट का तो हमारा बिल्कुल रेडी है। तो ये इस तरह से हमारा बिल्कुल ही यहाँ पर सिंपल तरीके से cutting हो गई है और ये फ्रंट साइड है हमारी। अब यहाँ पर जो फ्रंट में ये हमारा फ्रंट आर्म होल था, इसकी cutting मैंने नहीं की थी, इसकी मैं सबसे लास्ट में करती हूँ। आपको हमेशा मैं यही बताती हूँ कि आप सबसे लास्ट में करें, तो आपको कपड़ा अच्छे से रख लेना है बिल्कुल बराबर से करके। ठीक है, इस तरह से आप चेक कर ले बिल्कुल बराबर हो। और फिर लास्ट में आपको ये फ्रंट आर्म होल की cutting करनी है। क्या होता है कि अगर आप पहले ही अलग से बाद में cutting करोगे तो फिर क्या होगा कि आपको ध्यान रहेगा, और क्योंकि अगर आप बिगनर हो तो कभी गलती से भी अगर आपकी बैक साइड में फ्रंट वाली आर्म होल cutting कर दी आपने, या एक साथ आपने दोनों पल्लों में cutting कर दी, तो आपका पूरा कपड़ा ख़राब हो जाएगा, तो उसे ठीक करने का फिर कोई रास्ता नहीं रहेगा। इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि हमेशा आप लास्ट में ही फ्रंट आर्म होल की cutting करें जब आप बैक की कर लेते हो।
तो अब यहाँ से मैंने ये जो बचा हुआ कपड़ा था इसे ऐसे फोल्ड किया और फिर एक फोल्ड और कर दूँगी मैं इसे इस तरीके से। और ये जो चौड़ाई मैंने ली है यहाँ पर, ये चौड़ाई नाइन इंच है ये वाली। और यहाँ पर मैं बाजू की cutting आपको सिखाऊंगी। और यहाँ से आप लेंथ ले लें, आपको जितनी भी रखनी है, फोर्टीन इंच है ये, तो आपको जितनी रखनी है आप उस हिसाब से रख ले लेंथ। और यहाँ पर इसमें कपड़ा थोड़ा कम है तो मैं लेंथ बढ़ाने के लिए थोड़ा सा आगे की साइड और लगा दूँगी। चौदह इंच की मुझे रेडी रखनी है। अगर आपके पास ज़्यादा कपड़ा है तो आपको क्या करना है, एक्स्ट्रा फोल्ड के लिए आपको डेढ़ इंच रखना है आगे की साइड, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। तो मैं इसे पूरा ही रख लूँगी और आपको क्या करना है, एक्स्ट्रा लेना है आगे डेढ़ इंच फोल्ड करने के लिए। तो मैं इसमें अलग से कपड़ा लगाऊंगी इसलिए क्योंकि इसमें कपड़ा थोड़ा सा कम है यहाँ पर। तो यहाँ पर ले लिया। अब यहाँ से आपको क्या करना है, थ्री इंच पर यहाँ पर लगाना है निशान और टू इंच पर आपको यहाँ पर लगाना है। आपका साइज़ जो भी आपको इसी तरह से लगाना है। आप ये देख लियो, यहाँ से आप फिटिंग देख लें आपकी बाजू की आगे कितनी आएगी, उतने पे आपको निशान लगा देना है और डेढ़ इंच आपको ये एक्स्ट्रा लेने हैं और फिर आपको इसे ऊपर तक मिला देना है। तो ये सिंपल तरीका है बाजू cutting का। आप इस तरह से बाजू cutting करें। और बाजू cutting की मैंने अलग से भी वीडियो बनाई है और बाजू कैसे लगाते हैं उस पर भी मैंने वीडियो बनाई है, आप वो ज़रूर से देखना और आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आप वो वीडियो देख लोगे और उस तरह से बाजू लगाओगे तो। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। अब ये जो बाजू है ये नाइन इंच है, इसके बिल्कुल हाफ में हमें यहाँ पे निशान लगाना है। यहाँ पे जितनी ये चौड़ा लंबाई होगी, ठीक है, उसके बिल्कुल हाफ में आपको यहाँ लगाना है वन इंच पर ये। और यहाँ पर आप हल्की सी इस तरह से शेप दे दें वन इंच पर और ये दो आपको ऊपर वाले पकड़ करके इस तरह से cutting कर देने हैं। बस इस तरह से आपको ये cutting करनी है और ये बाजू हमारी रेडी यहाँ पर हो गई है। तो kurti की cutting ये हमारी पूरी हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। Thanks for watching.